हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि KVS Recruitment 2022 में जो doubts कैंडिडेट के मन में आ रहा है, जो मेन मेन doubts हैं, उनको मैंने अपने कमेंट बॉक्स में से बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन करके उसका पूछा है कि सर इसका ये केस है, मैं Eligible हूँ कि नहीं, ऐसा केस है, मैं Eligible हूँ कि नहीं। तो जो भी उनके क्वेश्चंस हैं उनमें से टॉप 10 या 12 क्वेश्चंस मैंने उठा के उस पर ये वीडियो बनाने की कोशिश किया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा और अगर वीडियो आप लास्ट तक देखते हैं तो जरूर कहीं ना कहीं आपके क्वेश्चन का भी आंसर इसमें मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो क्वेश्चन आप लोग के सामने आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि PRT के लिए B.Tech Eligible है कि नहीं। तो मैं सभी लोगों को बताऊं कि B.Tech Eligible है, कंडीशंस और है कि केवल बीटेक से आप Eligible नहीं हो जाते हो। बीटेक के बाद आपके पास बीएलएड या डीएलएड का डिग्री होना चाहिए। बी, बीएलएड डीएलएड में से कुछ ना कुछ होना चाहिए। तो बीएलएड डीएलएड अगर आपने डिग्री कर रखी है वो अलग से, तो वो प्लस सीटीईटी का पेपर 1 क्वालिफाइड यानी सीटेट का पेपर 1 भी क्वालिफाई होना चाहिए। तो इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। प्राइमरी टीचर्स के लिए आपको बी ग्रेजुएशन डिग्री यानी बीटेक से ग्रेजुएशन डिग्री आपको मिल गई है, उसके साथ बीएलएड डीएलएड या बीएड की डिग्री होनी चाहिए और सीटेट 1 का पेपर क्वालिफाई होना चाहिए। तो अगर आप बीटेक हैं, किसी भी ब्रांच से, मैकेनिकल से हो, सिविल से हो, किसी से भी हो, और आपने अगर सीटेट 1 क्वालिफाई किया है और उसके साथ ही साथ में आप बीएलएड और डीएड हैं तो आप Eligible हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो TGT WE के लिए एक्सपीरियंस जरूरी है। बहुत सारे लोगों ने ये कमेंट बॉक्स में मुझे लिखा और मैंने दोस्तों खुद एक डमी एप्लीकेशन फॉर्म भरा के उसको प्रोसीड करने की कोशिश करी है और मैं देख रहा हूँ कि अगर आप जो एक 1 ईयर एक्सपीरियंस में नो कर रहे हैं तो भी फॉर्म आगे जा रहा है। तो पहली बात तो ये, अगर येस भी करने से ही जा रहा है तो भी आप येस करके अप्लाई कर दीजिए। दूसरी बात ये है कि ये मैंडेटरी नहीं है, डिजायरेबल है और 1 ईयर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप Eligible हो, पूरी तरीके से Eligible हो, इसमें डाउट मत रखिए। आपके पास एक्सपीरियंस है चाहे नहीं, आप एप्लीकेशन फॉर्म को भरिए। वैसे मैं अभी दिन में कर रहा था तो मैंने देखा, अगर आप चाहें तो शॉर्ट वीडियो में बना दूंगा उस पर भी कि नो करके एक्सपीरियंस आपके पास एक, एक साल का सर्टिफिकेट एक्सपीरियंस है, उसको नो करके भी मैं आगे बढ़ पा रहा था। नेक्स्ट बात करेंगे, हाँ, requirement of CTET for TGT WE। बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं, बाहर में ये भी रहता है कि आप टीचिंग लाइन में जा रहे हो स्कूल में तो आपको सीटेट की डिग्री चाहिए। देखिए, सीटेट की रिक्वायरमेंट कई कुछ पोस्ट पे नहीं होती, जैसे TGT WE के लिए नहीं होती है, आप PGT CS के लिए नहीं होती है, PGT CS में भी नहीं होती है, वैसे ही TGT PHE एक पोस्ट है उसमें भी नहीं होती है, और लाइब्रेरियन की पोस्ट होती है उसमें भी नहीं है, PRT म्यूजिक है इसमें भी सीटेट की जरूरत नहीं होती है। तो कुछ ऐसे पोस्ट है जिसके लिए सीटेट की आवश्यकता नहीं है। तो आप बेस, बिना किसी हिचक के आप फॉर्म भरिए। TGT WE में भी, TGT WE के लिए भी किसी भी टेट पेपर के क्वालिफाई करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। कोई केवल बीटेक है आप इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रिकल से, और इस, इसमें जितने आते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन भी आता है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल है वो भी आता है, तो वो सारी चीजें जो है इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स से आपका है तो आप Eligible हैं। Next question, twelfth after diploma eligible और नॉट। देखिए इसमें एक चीज है कि ट्वेल्थ के बाद अगर आपने डिप्लोमा किया है तो वो चाहे टू इयर्स का किया हो, चूंकि लेटरल एंट्री हो जाती है, तीन साल का ही कोर्स आपका हुआ है, वो आपको एडमिशन सेकेंड ईयर में मिला है, तो उसको टू ईयर का कोर्स नहीं कहेंगे कि कहेंगे थ्री इयर्स का ही कोर्स। तो आप Eligible हैं अगर ट्वेल्थ के बाद आपने डिप्लोमा किया, चाहे लेटरल एंट्री में जाके आप डायरेक्ट दो ही साल में खत्म कर लिए हो, तो आप Eligible हैं। वो डिप्लोमा आपका इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में होना चाहिए। ऑल डिप्लोमा केसेस की बात करें, कुछ लोग बता रहे हैं कि आईटीआई किया, डिप्लोमा किया, फिर ट्वेल्थ किया, वो लोग Eligible नहीं है। कुछ लोग और भी केसेस बता रहे हैं कि टेंथ के बाद उन्होंने डिप्लोमा किया है, फिर बाद में ट्वेल्थ कर लिया है, तो वो भी Eligible नहीं है। देखिए जो डिप्लोमा होना चाहिए वो हायर सेकेंडरी के बाद थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए, लेकिन थ्री ईयर का मतलब अगर आप ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन लेते हैं तो भी उसको तीन साल का ही कोर्स माना जाता है, आपको एक साल आगे बढ़ा दिया जाता है, बस आपका दो साल का कोर्स नहीं होता। तो आप अगर ट्वेल्थ के बाद डिप्लोमा है तो आप Eligible हैं, बस ये ध्यान रखिए कि डिप्लोमा की जो ब्रांचेज हैं वो इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड होनी चाहिए। तीसरा AMIE वाले पूछ रहे हैं, तो भाई AMIE के बारे में मुझे ज़्यादा आइडिया तो नहीं है, लेकिन आप AMIE जब बता रहे हो तो उसमें भी तो कुछ ब्रांच होगा। इक्विवेलेंट डिग्री की जब बात की गई तो उसमें भी कुछ ब्रांच होगा। पहली बात तो ये 90% आप समझ लीजिए, 95% ये है कि AMI Eligible नहीं है, क्योंकि ऐसा कहीं उसमें मेंशन नहीं किया है। दूसरी बात, केवल AMI मत बताइए, AMI में भी क्या ब्रांचेज ऐसे होते हैं क्या कि कुछ है नहीं, तो केवल AMI डिग्री होती होगी तो आप Eligible बिल्कुल भी नहीं है। वैसे ये कहीं पे भी मेंशन नहीं है AMI के बारे में। अगर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो फिर से आप कमेंट बॉक्स में लिखे रहिए, हम इस पर रिसर्च कर लेंगे, देखेंगे कि क्या AMI के लिए क्या पॉसिबिलिटीज़ है। वैसे अभी आप 90% ये मान के चलिए कि AMI का केस Eligible नहीं है। एक और क्वेश्चन आया था कि एमसीए के साथ बीएड जरूरी है या नहीं। जैसे आप PGT, हमको लगता है ये जरूर PGT कंप्यूटर साइंस की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रही होंगी, तो समझ लीजिए करना चाह रहे होंगे जो भी ये कैंडिडेट है, तो समझ लीजिए कि ये एमसीए के साथ बीएड जरूरी नहीं है अगर आप PGT कंप्यूटर साइंस बनना चाहते हैं तो। लेकिन बीएड आपको तब जरूरी हो जाए, केवल एमसीए से आप अभी अप्लाई करके फॉर्म सबमिट कर सकते हो, PGT कंप्यूटर साइंस की पोस्ट पे काम भी कर सकते हो। लेकिन PGT से फिर अगर आप आगे प्रमोट होना चाहते हो, वाइस प्रिंसिपल बनना चाहते हो, प्रिंसिपल बनना चाहते हो, या आगे फर्दर किसी KVS के अंदरूनी एग्जाम में यानी इंटरनल एग्जाम में बैठना चाहते हो, तो फिर आपके पास बीएड डिग्री का होना जरूरी है। लेकिन अभी के लिए आप इस KVS डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में PGT CS की पोस्ट के लिए आप एमसीए है, इतना सफिशियंट है।
साथ ही साथ में बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि क्या मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर इसी इंजीनियरिंग PGT सीएस के लिए, इसी मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग या दूसरे branch electrical engineering PGT CS के लिए Eligible है कि नहीं? Eligible है बिल्कुल, लेकिन उसके साथ में पीजीडीसीए होना चाहिए। अगर आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस में बीटेक है तो किसी एक्सटर्नल, किसी अतिरिक्त डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अगर दूसरे ब्रांच से आप बीटेक हैं तो आपके पास PGDCA post graduate diploma in computer application की डिग्री भी होनी चाहिए साथ में, तब जाके आप Eligible होते हैं PGT सीएस की पोस्ट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ लोग पूछ रहे हैं Final Year Candidates eligible or not. देखिए ये केवल TGT WE के लिए नहीं है, PRT के लिए ले लीजिए, चाहे TGT के लिए, TGT के किसी सब्जेक्ट के लिए लीजिए, PGT के लिए लीजिए, प्रिंसिपल के लिए लीजिए, जो भी एलिजिबिलिटी दी गई है, चाहे एज की हो, चाहे आपके क्वालिफिकेशंस की हो, चाहे आपके एक्सपीरियंस की हो, सब कुछ आपका 26/12/2022 जो कि लास्ट डेट है आवेदन पत्र भरने का, तब तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर आप अपीयरिंग हैं या सीटेट अभी तक क्वालिफाइड नहीं है, इस बार के सीटेट में क्वालिफाई करना चाहते हैं, तो कुछ भी आप Eligible नहीं है। जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसकी कट ऑफ डेट 26/12/2022 है, यानी 26/12/2022 के दिन तक अगर आप Eligible हैं तो आप Eligible हैं, नहीं तो आप नहीं हैं। तो जो Final Year कैंडिडेट हैं वो मान के चलिए कि 26/12 तक तो पास हो नहीं जाएँगे, अगर हो रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर वो Eligible नहीं है। ये क्वेश्चन दो तीन मेरे व्यूअर्स ने पूछा कि syllabus and exam pattern for Assistant Engineer Civil. तो दोस्तों मैंने इसको सर्च करने की कोशिश करी लेकिन ये अभी तक नहीं मिला। और सबसे दुर्भाग्य की बात है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन की वेबसाइट पे भी जो ये सिलेबस आया है इस बार, उसमें शायद Assistant Engineer Civil मिसिंग है। मैंने कई बार सर्च करने की कोशिश करी, ये मिसिंग है, तो हम फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। वैसे मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता दूँ कि चूंकि ये इंजीनियरिंग फील्ड का, फील्ड की जॉब है, तो टेक्निकल पार्ट तो क्या सिलेबस होगा और डिप्लोमा लेवल का होगा, क्या कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे सिविल का, ये तो मैं नहीं बता सकता उस 100 को। लेकिन जो 80 पार्ट का क्वेश्चन होने वाला है वो पक्का आप TGT WE के सिलेबस को देख लीजिए, वही आपका 80 पार्ट के क्वेश्चंस में आएगा, क्योंकि TGT WE को भी आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड ही मानिए। तो इसमें पढ़ाने, पढ़ाने के लिए पेडागॉजी वगैरह नहीं है, वैसे ही Assistant Engineer Civil में भी पेडागॉजी वगैरह नहीं होगा, तो वो 80 पार्ट तो TGT WE का ही आप अपने इक्वल मानिए, लेकिन रिमेनिंग जो 100 मार्क्स का है उसका सिलेबस भी अभी तक इवन 80 का भी नहीं आया है, तो उसका सिलेबस या एग्जाम पैटर्न KVS की जो मेन नोटिफिकेशन है सिलेबस वाला जो पीडीएफ आया है उसमें नहीं मेंशन किया गया है। तो जैसे ही कोई जानकारी मिलती है इस पर अलग से मैं वीडियो बना दूंगा, अभी फिलहाल मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। बहुत सारे व्यूअर्स ने रिक्वेस्ट किया है कि TGT WE के लिए हम work profile, salary and growth opportunity पर TGT WE का बता दें, और PGT CS के लिए भी बहुत लोगों ने अप्लाई, अ, कमेंट किया है। तो इस पे देखिए दोस्तों, अभी थोड़ा आप लोग एप्लीकेशन प्रोसेस करिए, तैयारी शुरू करिए। इस पे समय के साथ मैं सैलरी क्या है, वर्क प्रोफाइल क्या है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज क्या है TGT WE के लिए, वो मैं बना दूंगा। तो ऑब्वियसली ये अभी मतलब इसके लिए एक सेपरेट वीडियो ही, सेपरेट वीडियो ही बनेगा जब मैं थोड़ा सा टाइम मुझे मिलेगा तो।
नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ लोगों ने लोग पूछ रहे हैं कि क्या न्यू Caste certificate रिक्वायर्ड है? अभी नहीं है अगर आपके पास, और क्या अभी जो अपलोड करना होगा चाहे कहीं लगाना है तो न्यू Caste certificate चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर आप नवा बनवा पाते हैं 26/12/2022 तक, ऑब्वियसली 20 तक, तो आप जो है बनवा के उसको यूज करिए, क्योंकि एक हफ्ते में बन जा रहा है। लेकिन फिर भी किसी केस से नहीं बनता है तो इट्स ओके, जो आपके पास अवेलेबल है वो लगा दीजिए। वहां पे मेन बात ये होती है कि जो इंटरव्यू के टाइम पे जब फिजिकली आप जाते हो तो उस समय आपको Caste certificate अपना लगाना है। और Caste certificate खासतौर से ध्यान दें, स्टेट वाला नहीं चलेगा, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के वाला चलेगा। जैसे ओबीसी होते हैं, कुछ लोग स्टेट गवर्नमेंट में ओबीसी होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट में नहीं होते। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट है उसमें अगर आपका सर्टिफिकेट है तभी कंसीडर होगा। लास्ट क्वेश्चन मैंने ये उठाया कि टेंटेटिव एग्जाम डेट कुछ लोग पूछ रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि पिछला जो अगर बात करें KVS का जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो थोड़ा तेज चलता है। पिछले की बात करिए जब 2018 में ये वैकेंसी आई तो सितंबर में जो है उसका फॉर्म भरने का लास्ट डेट था और उन्होंने अक्टूबर नवंबर छोड़ के दिसंबर में एग्जाम करा दिए थे। यानी सितंबर लास्ट डेट था, अक्टूबर नवंबर छोड़ के दिसंबर में एग्जाम करा दिया, तो कुल मिला के कह सकते हैं 3 महीना अप्रॉक्सीमेटली 90 डेज लेटर उन्होंने एग्जाम करा दिया था। तो अभी अभी क्या है, दिसंबर जो है आपका लास्ट डेट है, तो जनवरी फरवरी छोड़िए, मार्च लास्ट में या फिर अप्रैल की शुरुआत में एग्जाम होने के चांसेज हैं। मैं ये ऑफिशियली नहीं कह सकता क्योंकि उसको KVS ने भी कहा है कि वो टेंटेटिव डेट और जो भी डेट है वो KVS की वेबसाइट पे आएगा, लेकिन जो चांसेज बनते हैं वो मार्च लास्ट, लास्ट से लेके अप्रैल में एग्जाम हो सकते हैं, इसके ज़्यादातर चांसेज हैं। दोस्तों ये पूरे क्वेश्चंस मैंने लगभग 10 से 12 क्वेश्चंस थे जो मैंने पिकअप किए अपने कमेंट बॉक्स से। उम्मीद करता हूं कि आपका क्वेश्चन जरूर इसमें कवर हो गया होगा। अगर ये क्वेश्चन कवर नहीं हुआ है तो बिल्कुल अपने इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन भी रखें, मैं पूरी तरीके से कोशिश करूंगा कि उस पर भी एक वीडियो बना दूं। कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड से हैं कि ये केस हो गया, एक ईयर में मेरा हिंदी में कम है बाकी में ज़्यादा है। ऐसे केसेस को मैं विचार के लिए दे दिया हूँ, दो तीन लोगों से डिस्कशन चल रहा है उस पर कि क्या है, कोई प्रूफ मिल जाता है तो हम आपको उसके बारे में भी बता देंगे कि Eligible है कि नहीं। बाकी क्वेश्चन जो है, अगर आपका, आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप पक्का इसमें कमेंट बॉक्स में करें, जल्दी ही मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करें। Thank you very much for watching this video.